हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं RAJVEER SAGAR और आप देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप देख रहे हो सामने एक्टिवा गाड़ी है आपके, और इसमें प्रॉब्लम आ रही है वाइब्रेशन की, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रही है। ग्राहक का ये कहना है कि भाई मेरी गाड़ी वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा करती है। तो भाई वाइब्रेशन की जो परेशानी है उसको हम ठीक करेंगे और आपको बताएंगे भी इसमें क्या था क्या नहीं है और कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करनी चाहिए आपको वाइब्रेशन की। जब गाड़ी उठाते हैं तो गड़ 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 करती है, इस टाइप की कुछ आवाज़ें आती हैं। तो सबसे पहले एक छोटी सी बात बता दें, इंपॉर्टेंट बात, वो आपको करना है, एक नया चैनल बनाया है, नीचे लिंक दे रखा है कमेंट में, उसको सब्सक्राइब कर दो फटाफट से, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो। लाइव आऊँगा उस पर यार, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो फटाफट। वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, जल्दी से जल्दी वीडियो स्टार्ट करते हैं। और फटाफट इंस्टा पे भी फॉलो कर लेना, इंस्टा पे छोटी छोटी वीडियो डालता रहता हूँ। तो अभी इस वक्त मैं इसका क्लच खोल रहा हूँ फटाफट। क्लच खोल के मैं आपको वो इंपॉर्टेंट पार्ट दिखाऊंगा। ज़्यादा लंबी वीडियो मैंने नहीं बनाई है, काफ़ी बार लोग बोल रहे थे ज़्यादा लंबी मत बनाया करो वीडियो, तो मैं कोशिश करता हूँ वीडियो छोटी बनाने के लिए। ये जो है क्लच मैंने कंप्लीट खोल लिया है और अभी इसका मेन जो हमारा पुर्जा है वो आ गया हमारे सामने, ये देखिए ये है। अब इसको बोलते हैं क्लच वेरिएटर, ये होता है क्लच वेरिएटर। वाइब्रेशन की सारी की सारी जड़ यही है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है। अब इसमें होता क्या है, सबसे पहले मैं आपको इस चीज़ को समझाता हूँ। ये जब ऐसे करके चलती है ना गाड़ी, तो ऐसे करके गड़गड़ गड़गड़ करता है, ठीक है। अब इसको ठीक करने के लिए, इसकी प्ले को ख़त्म करने के लिए हमें इसमें ग्रीसिंग करनी होती है, वो भी हर सर्विस पर इसमें ग्रीसिंग होती है। काफ़ी सारे सर्विस सेंटर ऐसे हैं जो इसके नज़रअंदाज करते हैं, मुझे नहीं पता क्या है, पर मेरा खुद का जो पर्सनल एक्सपीरियंस है इसकी वाइब्रेशन को लेकर, अगर मैं इसमें ग्रीसिंग कर देता हूँ तो इसकी वाइब्रेशन बहुत मतलब बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है, एकदम ख़त्म, एकदम मतलब ख़त्म हो जाती है। और ये जो रोलर मैं इसके निकाल रहा हूँ, ये जो रोलर है ये बिल्कुल गोल होनी चाहिए। अगर हल्के से भी कट जाएंगे या ये रोलर के अंदर प्ले आ जाएगी तो आपकी गाड़ी में वाइब्रेशन कभी जाएगी नहीं, चाहे आप ग्रीसिंग कर लो कुछ भी कर लो। ये वेरिएटर बिल्कुल ठीक होना चाहिए और वो रोलर एकदम ठीक होने चाहिए। अगर ये वेरिएटर की बात की जाए तो ये वेरिएटर जो है आपकी गाड़ी में पाँच से सात हज़ार आठ हज़ार किलोमीटर पे वेरिएटर के कटने के चांसेस बढ़ जाते हैं, अगर अपनी गाड़ी की मतलब टाइम टू टाइम सर्विस के दौरान इसमें ग्रीसिंग नहीं कराओगे तो। क्योंकि ग्रीसिंग करने से क्या होता है, आपके रोलर जो होते हैं वो प्रॉपर वर्क करते हैं और बहुत कम उसमें प्ले हो जाती है, ठीक है। अभी इसमें एक चीज़ और होती है जो मैं आपको आगे बताऊंगा, एक इंपॉर्टेंट बात जो आपको समझनी है और जाननी है। तो अभी सबसे पहले हम इसमें ग्रीसिंग कर देते हैं, और ग्रीसिंग करने के साथ साथ मैं एक छोटी सी बात बता देता हूँ आपको। जो एक्टिवा गाड़ी होती है, अगर एक्टिवा की बात की जाए, मतलब किसी भी स्कूटी की बात की जाए, वो सभी स्कूटियों में ये चीज़ लागू होती है। हर स्कूटी के अंदर जो है क्लच वेरिएटर होता है और क्लच वेरिएटर के अंदर रोलर होते हैं, ठीक है। डिपेंड करता है आपकी गाड़ी एक्टिवा है या फिर आपकी एंटॉर्क है। कहीं आप ये मत सोचना कि ये सिर्फ एक्टिवा में अप्लाई होता है, तो भाई ये एंटॉर्क में भी अप्लाई होता है, एक्सेस में भी होता है, और एक्टिवा के अलावा और भी बहुत सारी गाड़ियाँ, जुपिटर भी है उसमें भी अप्लाई होता है। तो सारा मतलब मेरा ये है कि एक्टिवा मतलब स्कूटियों के अंदर सबसे ज़्यादा अप्लाई होता है। हर सर्विस पर आपको क्लच खोलना है, और अगर आपको लगता है आपकी गाड़ी में कोई परेशानी नहीं है, एकदम बढ़िया है, मतलब मिनिमम पाँच हज़ार किलोमीटर पर आपको क्लच खुलवा के इसमें ग्रीसिंग करानी है और अपनी गाड़ी की क्लच की बेल्ट चेक करानी है, क्लच के शू चेक कराने हैं, ये सारी चीज़ें चेक करानी होती हैं। उसके बाद ही मज़ा आता है असली सर्विस का। तो वो क्लच बेल्ट यानी कि एक चेन सेट का काम होता है। अभी मैंने इसमें ग्रीस लगा दिया, इसके अंदर कोई भी प्ले नहीं है। पहले इसके हिल रहे थे रूलर, अब इसका हिलना बंद हो गए हैं, ठीक है। तो ये ग्रीस का कमाल होता है। ग्रीस भी एक अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, कैस्ट्रॉल की ग्रीस यूज़ कर सकते हो आप, या फिर और अच्छी अच्छी कंपनी आती है उसको यूज़ कर सकते हो।
और इसकी रबड़ की बात की जाए तो रबड़ के अंदर भी प्ले नहीं होनी चाहिए। मैं दिखा देता हूँ कौन सी रबड़ की बात कर रहा हूँ। ये देखो, ये मैंने इस तरीके से इसको फिट कर दिया है, ये फिट कर दिया मैंने इसके अंदर। अब ये जब मैं इसको फिट कर रहा हूँ ना तो ये टाइट नहीं जाना चाहिए, बहुत स्मूथ नीचे जाना चाहिए, मतलब एकदम स्मूथली नीचे जाना चाहिए और ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, यह ध्यान रखना। तो इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है, देख रहे हो, बिल्कुल प्ले नहीं है। अगर ये प्ले होगी तो भी आपकी गाड़ी में जब आप गाड़ी रेस दे के उठाओगे ना, जैसी रेस दे के उठाओगे ऐसे करेगी गड़गड़ गड़गड़, और उसके बाद तुरंत ही पिकअप ले लेगी। तो उठाते समय जो गड़गड़ाहट होगी ना, वो समझ लेना आपकी क्लच वेरिएटर की ही होती है। अब ये जो बुश होता है ना, ये इस तरीके से होता है, देखो मैं दिखाता हूँ। ये बुश दबता है और उसके बाद ये हमारा वेरिएटर जो है इस तरीके से काम करता है, इस तरीके से। अब ये जो ऊपर नीचे हो रहा है ना, इसके अंदर प्ले बिल्कुल प्योर एकदम स्मूथ होनी चाहिए। अगर हल्का सा भी आपने लोकल पार्ट यूज़ कर लिया या कुछ भी ऐसा कुछ यूज़ कर लिया जो गलत तरीके से फिटमेंट है, तो वहाँ कहीं ना कहीं दिक्कत आएगी। अब आपके मन में ये आएगा कि भाई मैंने अभी भी इस सारा सारा क्लच का काम कराया, उसके बाद इतनी जल्दी दिक्कत कैसे आ गई। तो भाई फिटिंग का भी मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। कभी भी गाड़ी आप सर्विस कराते हो, कोई भी ऐसा काम कराते हो, तो वहाँ पर दो चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, इंपॉर्टेंट होती हैं। पहला ये कि मैकेनिक आपका अच्छा होना चाहिए, दूसरा ये जो सामान उसमें डल रहा है वो ओरिजिनल होना चाहिए, तभी आपकी गाड़ी कामयाब हो पाती है। दोनों में से एक भी चीज़ की कमी होगी तो आपकी गाड़ी कामयाब नहीं होगी, चाहे वो मैकेनिक की कमी हो, चाहे वो स्पेयर पार्ट्स की कमी हो। दुनिया का बेहतरीन मैकेनिक भी ला के दोगे और उसके हाथ में लोकल पार्ट थमा दोगे तो भी आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकता, और दुनिया के सबसे बेकार मैकेनिक ला के दोगे और सबसे महंगा पार्ट उसके हाथ में थमा दोगे तो भी आपकी गाड़ी सॉल्व नहीं हो सकती। तो यह दोनों चीज़ें एकदम कंपेयर में परफेक्ट होनी चाहिए, जब भी आपकी गाड़ी के अंदर सब कुछ बढ़िया रहेगा। ये जो साफ्ट आप देख रहे हो उसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं होनी चाहिए, अगर प्ले होगी तो गड़बड़ हो जाएगी। और कभी भी आप क्लच फिट करते हो तो फाइन वाला रेगमाल, मैं फाइन वाले रेगमाल की बात कर रहा हूँ, हार्ड वाला नहीं, फाइन वाला रेगमाल हल्का हल्का मारना है क्लच सूप है, ताकि उसकी चिकनाहट खत्म हो जाए और आपकी गाड़ी में पिकअप बहुत अच्छा और स्मूथ आए। तो ये जो गाड़ी की मैंने वीडियो, मतलब ये जो मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दी है, और ये सिर्फ और सिर्फ मेरा देने का एक ही पर्पज़ था। काफ़ी सारे भाइयों की कमेंट आ रही थी मेरे पास, डीएम आ रहे थे, मेल आ रहे थे कि भाई ये वाइब्रेशन की प्रॉब्लम की बताओ। तो ये जो आप जाली देख रहे हो मेरे हाथ में, ये जाली भी एक काम करती है। अगर आपको लगता है जाली फोल्ड हो गई है, दब गई है, तो इसको प्रॉपर इस तरीके से कर दो, क्योंकि जब हमारी गाड़ी घूमती है, इंजन घूमता है, तो ये जाली हवा बनाती है और इंजन को अंदर से ठंडा रखती है, ये एयर कूल्ड का काम करती है, ठीक है। तो ये भी एक ज़रूरी पार्ट है। बाकी फटाफट से सब पैक करते हैं और छोटी सी बात बता देता हूँ आपको मैं। एक नया यूट्यूब चैनल बनाया मैंने, उसको सब्सक्राइब कर लो, उसका कमेंट में मैंने पिन डाल दिया, लिंक डाल दिया है, और उसके अलावा मैंने उसका लिंक जो है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया। बाकी मेरे वर्कशॉप का जो एड्रेस है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आप चाहो तो उसको मतलब देख सकते हो और आ भी सकते हो, विजिट कर सकते हो। अपॉइंटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। बाकी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जो बताना, और नए चैनल पर मिलते हैं लाइव आकर, किस दिन फ्री टाइम है आपको लाइव आके आपसे बहुत सारी बातें करूँगा। फटाफट से आपके हाथ में, आप कब तक मुझे लाइव देखना चाहते हो। Thank you so much for watching my video and love you all. Good night, take care.